नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो और मेरे प्यारे बच्चों, सब लोग कैसे? बढ़िया, मैं झकास। जैसा कि आपको विदित है कि 2023 पूरे भारत के वासियों के लिए, भारत सरकार के लिए बहुत ही गौरवान्वित पल रहा, क्योंकि 2023 में ही भारत के द्वारा चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव को छूकर पूरी दुनिया को बताया गया कि ऐसा करने वाला मात्र एक देश भारत हो सकता, हो सकता है। और 2023 में ही भारत सरकार के द्वारा G20 की अध्यक्षता की जा रही है, तो ये भी अपने आप में एक बहुत ही गौरवान्वित पल है। और उसी G20 के बारे में आज हम जानेंगे, समझेंगे कि G20 से संबंधित मुद्दे कौन-कौन से हैं और G20 से संबंधित प्रश्न कौन-कौन से एग्जाम में आ सकते हैं। तो हम बढ़ते हैं बेटा G20 के मुद्दों की तरफ। तो G20 में बताया गया G20 का गठन 1999 में हुआ था और किस लिए इसका गठन किया गया था, तो 1990 के दशक के उत्तरार्ध के वित्तीय संकट की पृष्ठभूमि में किया गया था, जिसने विशेष रूप से पूर्वी एशिया, दक्षिण पूर्व एशिया को प्रभावित किया था। इसका उद्देश्य मध्यम आय वाले देशों को शामिल करके वैश्विक वित्तीय स्थिरता को सुरक्षित करना था। इसमें 20 वित्त मंत्री और जितने भी सेंट्रल बैंक होती बेटा उनके गवर्नर शामिल होते हैं, इसीलिए इसको G20 या 20 देशों के समूह के नाम से भी जानते हैं। इस समूह में पूरे विश्व के लगभग 60% आबादी यही कवर करता है, पूरे विश्व की 60% आबादी यही कवर करता है और पूरे विश्व की जीडीपी का लगभग 80% हिस्सा G20 के पास ही है। जीडीपी का मतलब होता है ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जिसको हम सकल घरेलू उत्पाद के नाम से भी जानते हैं, यही कवर करता है भैया। और वैश्विक व्यापार का 75%, वैश्विक व्यापार का 75% हिस्सा भी इसी में आता है, G20 में ही शामिल है। G20 का पहला शिखर सम्मेलन 2008 में यूएसए के, अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में हुआ था। आगे बढ़ते हैं भैया, बेटा अगला देखना। अगली बात की गई कि G20 के सदस्य कौन-कौन से हैं। तो G20 में सदस्य अभी तक होते थे 19 देश प्लस एक यूरोपियन यूनियन, लेकिन इस बार एक बढ़ा दिया गया और बढ़ाया क्या गया, अफ्रीकी संघ। किसको बढ़ा दिया गया बच्चा? अफ्रीकी संघ को बढ़ा दिया गया है ना। तो इसलिए G20 प्लस वन हो गया ये। और अफ्रीकी संघ में कुल देशों की संख्या 55 है। अफ्रीकी संघ में कुल देश कितने बेटा? 55 देश हैं, ठीक है ना। इसमें 19 देश जो दिए गए हैं उसकी ट्रिक नीचे दी गई है। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में, तो यहीं तक ट्रिक बेटा, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में, तो इसी में ढूंढेंगे तो आपको 19 देश प्लस एक लास्ट वाला यूरोपियन यूनियन आपको मिल जाएगा। 19 देश जैसे बेटा जर्मनी, अमेरिका, रूस, United Kingdom, Japan, India, Saudi Arab, Indonesia, इस तरह से बेटा ढूंढेंगे ना तो सारे के सारे आपको देश मिल जाएंगे। मतलब 19 देश आपको इसी ट्रिक में दिख जाएंगे। गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में जॉब करती है, ठीक है ना, तो इसी में 19 देश मिलेंगे। तो आप लोग कमेंट करके एक बार जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको देश समझ में आए कि नहीं आए। इन देशों को खोजिएगा और खोज के कमेंट करके बेटा सेट करके बताइए किस अक्षर के साथ कौन सा देश पड़ेगा।
अगली बात की गई, जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस का अठारहवां संस्करण था। कौन संस्करण था बेटा ये? अठारहवां संस्करण था। उन्नीसवां संस्करण कहां पर होगा? ब्राजील में। उन्नीसवां संस्करण, इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? ब्राजील करेगा। भारत ने एक दिसंबर, एक दिसंबर 2022 से तीस जनवरी, तीस नवंबर 2023 तक जी ट्वेंटी की अध्यक्षता संभाली। किसने बेटा? भारत ने। तो एक दिसंबर 2022 से ही भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता संभाली है और कब तक करेगा बेटा अध्यक्षता? तीस नवंबर 2023 तक करेगा, ठीक ना। इसमें आपको दिख रहे होंगे सारे के सारे राष्ट्र अध्यक्ष या राष्ट्र की तरफ से नामित किए गए व्यक्ति इसमें शामिल हुए। जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस का जो सत्रहवां संस्करण था बेटा, ये इंडोनेशिया कहां पर हुआ था? इंडोनेशिया में हुआ था। वही इंडोनेशिया जिसे हजार द्वीपों का देश कहा जाता है, जिसमें लगभग सत्रह हजार द्वीप पड़ते हैं। अठारहवां संस्करण बेटा भारत के द्वारा किया गया और उन्नीसवां संस्करण कहां पर बेटा? ब्राजील में। कहां पर होगा? ब्राजील में होगा। अगली बात यहां से की जाए, अगली बात की जाए तो ध्यान से देखना भैया, कहा गया कि 2023 का लोगो क्या बनाया गया। इस बार जो अठारहवां संस्करण हुआ था उसका लोगो क्या बनाया गया, उसका लोगो क्या रखा गया था? तो उसका लोगो बेटा जी ट्वेंटी लोगो भारत के राष्ट्रीय ध्वज, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का जितना रंग था ना बेटा उसको शामिल किया गया था। तो राष्ट्रीय ध्वज केसरिया, सफेद, हरे और नीले रंग के जीवंत रंगों को प्रेरणा लेता है। यह पृथ्वी ग्रह, तो पृथ्वी ग्रह बेटा कमल के ऊपर पृथ्वी ग्रह को दिखाया गया था, कमल के ऊपर पृथ्वी ग्रह को दिखाया गया था। भारत का राष्ट्रीय फूल है जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। तो कमल के फूल को दिखाने का मतलब यही था बेटा कि चुनौतियों के बीच विकास को दिखाने वाला कौन हो सकता है? यही हो सकता है बेटा। पृथ्वी जीवन के लिए भारत के ग्रह समर्थक दृष्टिकोण को दर्शाती है जो प्रकृति के साथ पूर्ण सामंजस्य में है। जी ट्वेंटी लोगों, लोगों के नीचे भारत है, क्या बेटा? भारत लिखा गया है। और किस लिपि में बेटा? देवनागरी, इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे पूछा जाए कि जी ट्वेंटी के लोगों में किस लिपि का प्रयोग किया गया है तो देवनागरी लिपि का प्रयोग किया गया, ठीक ना। और भारत की लिपि भी कौन सी बेटा? देवनागरी है, है ना। और भाषा कौन सी बेटा? हिंदी है। तो ये आपको दिखाया गया लोगो बेटा, तो यही तो है जी ट्वेंटी के लोगो, बिल्कुल यही बेटा। देखिए ये कमल का फूल दिख रहा ना, इसके ऊपर बेटा पूरी पृथ्वी को दिखाया गया है। और इसमें आप कलर देखेंगे तो आपको केसरिया, हरा और सफेद कलर आपको दिखाई देगा। और नीचे लिखा गया वसुधैव कुटुंबकम, मतलब पूरी पृथ्वी हमारा परिवार है। और उसके नीचे लिखा गया one earth one family one future, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य की बात इस बार की गई। तो थीम भी यही थी बेटा, तो थीम थी वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक फ्यूचर, ठीक है ना। अगली बात यहां से की जाए बेटा तो बताया गया कि जी ट्वेंटी की थीम तो वसुधैव कुटुंबकम जो अभी हमने बताया, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य। और बेटा अगर पूछा जाए कि किस उपनिषद से लिया गया ये, तो महा उपनिषद कहां से लिया गया? महा उपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से लिया गया है। महा उपनिषद के प्राचीन संस्कृत पाठ से ही इसको लिया गया वसुधैव कुटुंबकम को, ठीक है ना। और भारत का बेटा ध्येय वाक्य भी यही है, वसुधैव कुटुंबकम। भारत कभी भी किसी भी देश का विरोध नहीं करता है, ठीक है ना।
प्राकृत भाषा में लिखा कितने साल पुराने किस स्तंभ का जिक्र करके मोदी जी ने जी ट्वेंटी सम्मेलन का आरंभ किया? तो 2500 वर्ष पुराना। कितने वर्ष पुराना बेटा? 25 वर्ष पुराना। इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। देश के कितने शहरों और कितने संस्था में जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई? तो 60 शहरों के लगभग 200 जगहों पर, 60 शहरों के लगभग 200 जगहों पर बेटा मीटिंग की गई जी ट्वेंटी की। भारत ने जी ट्वेंटी मीटिंग में इनमें से किस संस्था के आमंत्रित किया, मतलब किस संस्था को आमंत्रित आमंत्रित किया? तो अफ्रीकी यूनियन, एयू लिखा गया ना बेटा, अफ्रीकी यूनियन, जिसमें कितने देश शामिल हैं? 55 देश शामिल हैं। तो भारत सरकार के द्वारा एक पहल की गई और इसमें एक नए देश को शामिल करने की, एक नए संघ को शामिल करने की बात की गई। और संघ कौन सा? European union. किस संस्था को भारत ने जी ट्वेंटी के सहमति से जी ट्वेंटी समूह में सदस्यता प्रदान कराया? तो अफ्रीका, अफ्रीकन यूनियन हो गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न बेटा, इसमें कुल कितने देश शामिल हैं? 55 देश शामिल हैं। जो सारी सारी बातें आपको बताई गई। तो हमने कहा सारे के सारे प्रश्न भी हम यहीं से देख लेंगे कि कौन कौन से प्रश्न एग्जाम में आ सकते हैं। अगला कहता है कि जी ट्वेंटी की बैठक के तहत कितने एंगेजमेंट ग्रुप बनाए गए? तो 20 एंगेजमेंट ग्रुप कितने बनाए गए? 20 एंगेजमेंट ग्रुप बनाए गए थे बेटा। नई दिल्ली डिक्लेरेशन में कुल कितने मुद्दे आम सहमत से बनी? तो तिहत्तर मुद्दे। इंपॉर्टेंट है, कितने मुद्दे बेटा आम सहमत से बने थे इसमें? तिहत्तर मुद्दे शामिल थे इसमें। जी ट्वेंटी सम्मेलन नई दिल्ली में किस तारीख को आयोजित किया गया था? तो 9 से 10 सितंबर। कब किया गया था बेटा? 9 से 10 सितंबर, हाल ही की बात है भैया, है ना। और दिल्ली के कहां पर बेटा? भारत मंडपम, ये इंपॉर्टेंट बेटा, दिल्ली में कहां पर? प्रगति मैदान के भारत मंडपम में इसको किया गया था। भारत में आयोजित हुए जी ट्वेंटी सम्मेलन के पहले सेशन का नाम क्या रखा गया? तो नई दिल्ली, क्या नाम रखा गया बेटा? नई दिल्ली लीडर्स समिट डिक्लेरेशन, नई दिल्ली लीडर्स समिट डिक्लेरेशन नाम रखा गया। दिल्ली में आयोजित हो रहे जी ट्वेंटी सम्मेलन के आयोजन स्थल का नाम क्या है? तो दिल्ली का प्रगति मैदान। क्या नाम बेटा? दिल्ली का प्रगति मैदान। ठीक है, आगे बढ़ते हैं भैया, सारे के सारे प्रश्न आप देखते चलिए, एक तरफ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका नोट जरूर बना लीजिएगा, आने वाले एग्जाम में बेटा यहां से प्रश्न आने वाले हैं। मोदी जी ने कोणार्क, जो कि कहां पर बेटा? कोणार्क है ना, सूर्य मंदिर, और कहां पर? पुरी उड़ीसा के सामने मेहमानों का स्वागत किया। चक्र का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो इस जो स्वागत किया गया बेटा, तो जो चक्र था वहां पर स्थापित, उसका निर्माण किसने करवाया था? तेरहवीं सदी में राजा नरसिंह देव प्रथम ने। किसने करवाया था? राजा नरसिंह देव प्रथम के द्वारा इसकी, इसका निर्माण करवाया गया था। वही कोणार्क जिसे ब्लैक पैगोडा के नाम से भी जाना जाता है। भारत में आयोजित किए जा रहे जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या बेटा? वसुधैव कुटुंबकम अभी बताया गया। नटराज मूर्ति जो जी ट्वेंटी आयोजन स्थल के सामने लगा था कि वास्तुकार का नाम क्या है? तो नटराज की मूर्ति, आपको पता बेटा कि भगवान शिव का संबंध नटराज से बताया जाता है, ठीक है ना भैया। और तमिलनाडु में नटराज, नटराज की मूर्तियां वहां से प्राप्त होती हैं। और ऐसा कहा जाता है भैया कि जो भरतनाट्यम था, जो भारत का पहला शास्त्रीय नृत्य था भरतनाट्यम, वो भी कहीं ना कहीं यहां से प्रेरित है। तो बेटा किसने इसको, वास्तुकार का नाम क्या था? इकसठ वर्षीय श्रीकंडा अस्थापति। इनका नाम क्या था? इकसठ वर्षीय व्यक्ति थे श्रीकंडा अस्थापति। जी ट्वेंटी के लोगों में भारत किस लिपि में लिखा हुआ है? तो देवनागरी लिपि। किस लिपि में लिखा गया था बेटा? देवनागरी लिपि में लिखा गया था, ठीक है ना। सारी बातें आपको बताई गई और सारी की सारी बातें कंठस्थ हो जानी चाहिए।
जी ट्वेंटी का थीम किस उपनिषद से लिया गया बेटा? महाउपनिषद से लिया गया। और किस पार्ट से? संस्कृत पार्ट से लिया गया, ठीक ना भैया, संस्कृत पार्ट से ही लिया गया इसको। जी ट्वेंटी का पहला सम्मेलन कब हुआ था? तो 2008 में अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में ही। डीसी का मतलब होता है बेटा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ठीक है ना, वहां पर किया गया था। 2024 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के 19वें संस्करण की अध्यक्षता कौन करेगा बेटा? ब्राजील करेगा। कौन करेगा? ब्राजील, जिसकी राजधानी ब्राजीलिया। और सबसे अधिक कॉफी का उत्पादन करने वाला भी देश कौन सा बेटा? ब्राजील है। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के तहत पहली महिला जी ट्वेंटी, जिसको ओमेन ट्वेंटी के नाम से भी जाना गया, बैठक 2023 में कहां पर आयोजित हुई बेटा? तो महाराष्ट्र के औरंगाबाद में पहली बैठक बेटा 27-28 फरवरी 2023 को, कहां पर? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में। इंपॉर्टेंट है बेटा, महिलाओं से संबंधित है मुद्दा ये, ठीक ना। अगला देखना, अगला कहता है कि भारत में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023, तो अगर आपसे बात कीजिए बेटा तो जो पहला हुआ था 4 से 7 दिसंबर 2022 को क्या हुआ था? 4 से 7 दिसंबर 2022 को क्या हुआ था? ध्यान से देखना बेटा इस चीज को, ठीक ना। तो यहां पर हुआ था 4 से 7 दिसंबर 2022 को, जिसको बोला गया पहला शेरपा बैठक। शेरपा मतलब होता पथ प्रदर्शक, मतलब पहली बैठक, शेरपा का मतलब होता है बेटा पथ प्रदर्शक। किसी भी समझौते के लिए पहली बार पथ का प्रदर्शन कहां से किया गया था? तो कहां से किया गया था? उदयपुर। कहां से किया गया था बेटा? उदयपुर, राजस्थान से। 13 से 15 दिसंबर 2022 को पहली वित्त और सेंट्रल बैंक डिप्टी मीटिंग कहां पर हुई थी? बेंगलुरु में। कहां पर हुई थी बेटा? बेंगलुरु में हुई थी। 13 से 16 दिसंबर 2022 को पहली विकास कार्य समूह की बैठक कहां पर हुई थी? मुंबई में। कहां पर हुई थी बच्चा? मुंबई में हुई थी। 16 से 17 दिसंबर 2022 को फ्रेमवर्क वर्किंग ग्रुप की पहली बैठक बेटा बेंगलुरु, कहां पर हुई थी? बेंगलुरु में हुई थी। 18 से 20 जनवरी 2023 को पहली स्वास्थ्य कार्य समूह की बैठक तिरुवनंतपुरम केरल, कहां पर? तिरुवनंतपुरम केरल में हुई थी, ठीक है ना, केरल में हुई थी। 30 से 31 जनवरी 2023 पहली अंतरराष्ट्रीय वित्तीय संरचना कार्य समूह की बैठक बेटा चंडीगढ़, कहां पर हुई थी? चंडीगढ़। वही चंडीगढ़ जो हरियाणा और पंजाब का, पंजाब की राजधानी भी है। 31 जनवरी 2022 से 2 फरवरी 2023 पहली शिक्षा कार्य समूह की बैठक कहां पर हुई थी? चेन्नई में। तो सारे के सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है बेटा ये कि शेरपा बैठक कहां पर हुई थी, वित्त और सेंट्रल डिप्टी मीटिंग कहां पर हुई थी, सारी की सारी बातें आपको याद होनी चाहिए। और इसका नोट्स मैं बार बार बता रहा हूं बेटा, बना लीजिएगा। और इसीलिए इसको इतने आसान भाषा में लिखवाया गया है, इसीलिए हमने इसको इतने आसान भाषा में आपको बताने का प्रयास किया कि जिससे आप लोग इन चीजों को समझ पाए, ठीक है ना। तो इतना ही मुद्दा था जी ट्वेंटी से संबंधित, जो मुद्दा था बेटा, जो इंपॉर्टेंट था, हमको लगा कि एग्जाम में आ सकता, आपको बताया गया। तो आप लोग इसका नोट्स बनाइएगा और आपको लगता है कि एक्स्ट्रा आपको जानना है, है ना, तो आप जहां भी मिल जाए आप इसी में ऐड कर लीजिएगा, ठीक भैया। तो आज के लिए इतना ही, आज की कहानी इतनी ही। आप लोग खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। राधे राधे, जय हिंद।